त्योहार हो या जब कभी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो इस टेस्टी मिठाई को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना काफ़ी आसान है। मैं आपके साथ dry fruit stuff gulab jamun ki recipe share कर रही हूँ, तो एक बार घर पे ज़रूर बनाएं। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक कटोरी खोया लेना है। आप कोई भी कप या कटोरी से खोया को ले सकते हैं। इसी से हमें सारे इंग्रेडिएंट्स को लेना है। खोया थोड़ा ताज़ा लीजिएगा तो मिठाई ज़्यादा टेस्टी बनता है। उसी कटोरी से हमें एक कटोरी गेहूं का आटा लेना है। एक चम्मच हमें इसमें डालना है चीनी, छोटी वाली चम्मच से। अगर आप खाने वाले चम्मच से डालिएगा तो आधा चम्मच। एक चम्मच घी डाल देना है खाने वाले चम्मच से। घी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच ही डालना है। एक चम्मच बेकिंग सोडा, इसे खाने का सोडा भी बोला जाता है, छोटी वाली चम्मच से। अगर इस चम्मच से आप डालिएगा तो आधा चम्मच ही डालिएगा, क्योंकि बेकिंग सोडा बहुत ज़्यादा डालिएगा तो इसका जो मिठाई है वो फ्राई करते वक्त कढ़ाई में ही टूटने लगता है। इसीलिए हमें बहुत ज़्यादा बेकिंग सोडा नहीं डालना है। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मोयन नहीं है। और अभी हमें आटे में खोए को मिक्स करना है। ये खोया काफ़ी सॉफ्ट था, इसीलिए हमें इसे मिक्स नहीं करना पड़ा। अगर आपका खोया थोड़ा हार्ड हो तो उसे थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेना है। और अभी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाना है। डो हमें हार्ड नहीं बनाना है, जैसे रोटी बनाने के लिए डो लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके का हमें डो चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड डो आप लगा दीजिएगा तो उसका जो मिठाई है उतना सॉफ्ट नहीं बनेगा, इसीलिए इसका डो हमें काफ़ी सॉफ्ट लगाना है। और एक बार में हमें इसमें पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाना है। अगर एक बार में आप पानी डाल दीजिएगा तो डो काफ़ी गीला हो सकता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसे हमें अच्छे से गूँथना है। जितने अच्छे से आप इसका डो लगाइएगा, इसे इसे गूँथिएगा, उतना ही बढ़िया इसका मिठाई बनेगा।
तो अभी आप देख सकते हैं डो अच्छे से मिक्स हो चुका है, ये काफ़ी सॉफ्ट है। तो अभी हमें इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखना है। तब तक हमें इसके लिए चाशनी बनाना है। गैस पे चढ़ा देना है एक बर्तन को, इसमें डाल देना है उसी कटोरी से दो कटोरी चीनी, जिस कटोरी से खोया और आटा लिए थे। दो कटोरी चीनी के लिए हमें इसमें दो कटोरी ही पानी डालना है। एकदम परफेक्ट नाप के साथ हमें चाशनी बनाना है। और अभी हमें इसे चलाते हुए पकाना है। चाशनी को उबाल आने देना है और चीनी को हमें मेल्ट होने देना है। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, हल्का चिपचिपा चाशनी चाहिए। तो अभी आप देख सकते हैं चाशनी में उबाल आ चुका है, चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। उबाल आने के बाद हमें लो हीट पे दो से तीन मिनट के लिए और चाशनी को पकाना है। चाशनी को पकते हुए उबाल आने के बाद तीन मिनट हो चुका है। तो अभी हमें चेक करना है। देख सकते हैं इस पर तार नहीं बन रहा है, ये खाली चिपचिपा चाशनी है। तो अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। थोड़ा सा हमें खोया लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं है, देख सकते हैं एक चम्मच जितना ही खोया है। इसमें कटा हुआ काजू और बादाम डालना है। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है उसे डाल सकते हैं। दो कूटी हुई इलायची डालना है। आधा चम्मच हमें इसमें चीनी डालना है मिठास के लिए। हमें इसमें बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालना है, बस आधा चम्मच ही चीनी डालना है। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं मिक्स हो चुका है। तो अभी हमें इसमें थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डालना है। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप लाइक करें तो डालें, नहीं तो इसके बगैर भी इस मिठाई को आप बना सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना है, क्योंकि हमें इसे बीच में स्टफ़ करना है। तो बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े हमें पीसेस नहीं काटना है। देख सकते हैं इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस काटना है। अगर बड़े-बड़े काटिएगा तो स्टफ़ करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। और अभी वापस हमें डो को मिक्स कर लेना है। डो अच्छे से मिक्स हो चुका है, देखिए कितना सॉफ्ट डो है। और अभी हमें इसे छोटे-छोटे लोई में तोड़ना है। आप मिठाई के साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं। अगर आपको छोटा-छोटा बनाना है तो आप छोटा-छोटा लोई को तोड़ सकते हैं।
लेकिन स्टफ़ वाला है तो थोड़ा बड़ा ही तोड़िएगा, क्योंकि अगर इसके अंदर आप फील कीजिएगा तो स्टफ़ जो अंदर का किया हुआ है वो बाहर निकल सकता है। और अभी हमें एक लोई को इस तरीके से चिकना करना है। और जैसे आप पूड़ी बनाते हैं दाल वाला या फिर सत्तू वाला, उसी तरीके से हमें इसे इस तरीके से होल करना है, गोल कर लेना है। उसके अंदर हमें ड्राई फ्रूट वाला स्टफिंग को रख लेना है और इसे हमें अच्छे से सील करते हुए इसका शेप देना है। इस तरीके से देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें सारे gulab jamun में ड्राई फ्रूट को फील कर लेना है। मैं एक और आपको बनाकर दिखाती हूँ। बहुत ही बनाना आसान है। इस तरीके से हमें शेप देना है। उसके बाद हमें अच्छे से इसे सील करना है, इसे बाहर नहीं निकलने देना है, अच्छे से सील कर लेना है और इसे हमें इस तरीके से चिकना बना लेना है। इसी तरीके से हमें सारे gulab jamun में शेप दे देना है। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को और इसमें डाल देना है तेल। आप घी में भी इसे फ्राई कर सकते हैं। तेल अभी हल्का गर्म है, हल्का गर्म तेल में ही हमें इसे फ्राई होने के लिए डालना है। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा तो ये अच्छे से फूलेगा नहीं। थोड़ी देर बाद हमें इसे पलट लेना है। देख सकते हैं डालते के साथ gulab jamun का जो साइज है काफ़ी बड़ा होने लगा है। इसका मतलब है gulab jamun एकदम बढ़िया बनेगा, एकदम सॉफ्ट बनेगा।
हमें इसे धीमे हीट पे ही फ्राई करना है। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है जब तक इसमें बहुत ही अच्छा कलर ना आ जाए। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी हमें इसे तेल से निकालना है और डायरेक्ट हमें चाशनी में ही डालना है। इसे हमें आधे घंटे के लिए चाशनी में रहने देना है, उसके बाद ही हमें सर्व करना है। तो देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही जूसी, बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, कोई फेस्टिवल हो या फिर घर में कोई अचानक से गेस्ट आ जाए तो एक बार इस मिठाई को ज़रूर बनाएं। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.